हेलो बच्चों, इस वीडियो के अंदर हम the naughty boy poem के क्वेश्चन आंसर्स करेंगे। पहले करते हैं हम न्यू वर्ड्स को। हमारा पहला न्यू वर्ड है नॉटी। बच्चों, नॉटी का मतलब होता है शरारती। फाउंड, फाउंड का मीनिंग होता है पाना। ग्राउंड, ग्राउंड कहते हैं फर्श को। मैरी, मैरी का मतलब होता है हैप्पी, मतलब खुश। चेरी, चेरी एक फ्रूट का नाम है जो रेड कलर का होता है और खाने में बहुत मीठा मीठा सा होता है और वो छोटा होता है। वेटी, वेटी का मतलब होता है वो चीज़ जिसके अंदर कुछ वज़न हो, मतलब वज़नदार चीज़। वुडन, वुडन का मतलब होता है लकड़ी का। अब हम करेंगे reading is fun. Question number 1, from where did the naughty boy come? Naughty boy कहाँ से आया था? आप लिखोगे the naughty boy came from England. Naughty boy England से आया था। Question number 2, where did the naughty boy go? Naughty boy कहाँ पर गया था? आप लिखोगे the naughty boy went to Scotland. Naughty boy Scotland में गया था। Question number 3, why did he go there? वो वहाँ पर क्यों गया था? आप लिखोगे he went there to see its people. Naughty boy वहाँ के लोगों को देखने गया था। Question number 4, what did the boy wonder about? Naughty boy क्या सोचकर बहुत हैरान था? आप लिखोगे the boy wondered that all the things found in Scotland were all the same as in England. Naughty boy इस चीज़ को सोच सोच कर हैरान था कि स्कॉटलैंड के अंदर जितनी भी चीज़ें थीं वो सारी चीज़ें इंग्लैंड के अंदर जो चीज़ें हैं उनकी जैसी ही थीं। दोनों जगह की चीज़ों में कुछ भी फ़र्क नहीं था। अब हम करेंगे let's listen. बच्चों, ये जो क्वेश्चन दिया गया है आपको इसका कुछ भी आंसर नहीं लिखना है। इस क्वेश्चन के अंदर आपको अलग अलग एक्टिविटीज़ करनी है, जैसे आपको घोड़े की तरह कूदना है, नीचे फर्श पे गिर जाना है, शरारती पने से चलना है, पैरों के अंदर जूतों को पहन के चलना है, गोल गोल घूमना है। तो आप इन एक्टिविटीज़ को कर लीजिएगा अगर आपका मन हो तो। अब हम करेंगे let's talk. Question number 1, what do you think the naughty boy would see in India? आपको क्या लगता है कि नॉटी बॉय इंडिया के अंदर क्या देखेगा? आप लिखोगे the naughty boy would see everything same in India. Naughty boy India के अंदर भी उन्हीं सब चीज़ों को देखेगा जो चीज़ें उसने स्कॉटलैंड और इंग्लैंड में देखी थीं। Question number 2, have you been to another place recently? What is it like? How is it different from your own place? बच्चों, यहाँ पर आपको उस जगह के बारे में लिखना है जिस जगह पर आप गए हों। आपको ये बताना है कि वो जगह कैसी थी और वो जगह उस जगह से कितनी अलग है जिस जगह पर आप रहते हो। आप लिख सकते हो yes, I have been to Kerala last month. हाँ, मैं पिछले महीने केरला में गई थी। It is a beautiful place. वो एक बहुत ज़्यादा खूबसूरत जगह थी। As compared to my city, the climate of Kerala is very pleasant. It has wonderful beaches. अगर मैं अपने शहर से केरला को कंपेयर करूं तो केरला का जो क्लाइमेट है, मतलब मौसम है, वो ज़्यादा अच्छा और सुहाना है। केरला के अंदर बहुत प्यारे प्यारे और सुंदर सुंदर बीचेस भी हैं। बच्चों, बीच कहते हैं समुद्र के किनारे को। Question number 3, all cultures have their own folk songs in which each line is repeated. This line is sung in a chorus. Sing a folk song in your own language. बच्चों, इस क्वेश्चन के अंदर आपको कुछ भी नहीं करना। यहाँ पर बस आपसे ये बोला जा रहा है कि आप अपनी लैंग्वेज के अंदर एक फोक सॉन्ग को सुनाइए या एक फोक सॉन्ग को गाइए। बच्चों, जिस जगह का फोक सॉन्ग होता है वो फोक सॉन्ग उसी लैंग्वेज के अंदर गाया जाता है। जैसे अगर फोक सॉन्ग पंजाब का है तो वो पंजाबी लैंग्वेज के अंदर ही गाया जाएगा, वो पंजाबी लैंग्वेज के अंदर ही लिखा जाएगा। उस फोक सॉन्ग के अंदर पंजाब के बारे में बताया जाएगा।
लोग जब उसको सुनेंगे तो वो पहचान लेंगे कि ये फोक सॉन्ग पंजाब का है। ऐसे ही बच्चों, उत्तर प्रदेश का अपना फोक सॉन्ग होता है, सिक्किम का अपना, हिमाचल प्रदेश का अपना, ऐसे ही अलग अलग जगहों के अलग अलग फोक सॉन्ग्स होते हैं। अब हम करेंगे word building. Question number 1, naughty is a describing word. Can you find more describing words in this maze? बच्चों, नॉटी एक डिस्क्राइबिंग वर्ड है। डिस्क्राइबिंग वर्ड्स उन वर्ड्स को कहते हैं जिससे हमें ये पता चलता है कि कोई भी चीज़ कैसी है। अब नीचे जो मेज़ दी गई है इसके अंदर आपको और भी डिस्क्राइबिंग वर्ड्स को ढूंढना है। तो चलिए हम इस मेज़ के अंदर डिस्क्राइबिंग वर्ड्स को ढूंढते हैं। मेज़ के अंदर जो जो डिस्क्राइबिंग वर्ड्स हैं वो हैं beautiful, ugly, naughty, good, healthy, strong, weak, rude, swift. Question number 2, now write these words here. बच्चों, नीचे कुछ सेंटेंसेस लिखे हुए हैं जिनके अंदर ब्लैंक्स हैं। अब आपको इन ब्लैंक्स को जो आपने पीछे वर्ड्स ढूंढे हैं ना, उनकी हेल्प से फिल करना है। फर्स्ट है the peacock is a dash bird. यहाँ पर आप फिल करोगे national. The peacock is a national bird. Peacock एक नेशनल बर्ड है। Pinocchio is a dash puppet. आप यहाँ पर लिखोगे naughty. Pinocchio is a naughty puppet. Pinocchio एक बहुत ही शरारती पपेट था। I saw an dash squirrel. यहाँ पर आप लिखोगे अगली।
I saw an ugly quarrel. बच्चों, क्वेरल का मतलब होता है लड़ाई झगड़ा। मैंने एक बहुत ही गंदी सी लड़ाई झगड़ा देखा। Morning exercises make you dash. आप लिखोगे healthy. Morning exercises make you healthy. सुबह में जब हम एक्सरसाइज करते हैं तो वो हमें बहुत ज़्यादा स्वस्थ बनाती है। A glass of milk makes your teeth dash. यहाँ पर आप लिखोगे strong. A glass of milk makes your teeth strong. एक गिलास दूध हमारे दांतों को बहुत ज़्यादा मजबूत बनाता है। Rita's dash behaviour annoyed me. आप लिखोगे rude. Rita's rude behaviour annoyed me. Rude का मीनिंग होता है रूखा या फिर बुरा। रीता का रूखा व्यवहार मुझे बहुत परेशान करता है। Rahul does not eat green vegetables, therefore his eyesight is dash. यहाँ पर आप लिखोगे वीक। राहुल हरी सब्जियों को नहीं खाता है, इसलिए उसकी आंखों की देखने की जो पावर है, मतलब नज़र जो है, वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर है। नेशनल का मीनिंग होता है राष्ट्रीय। नॉटी का मीनिंग होता है शरारती। अगली का मीनिंग होता है बुरा या फिर गंदा। हेल्दी का मीनिंग होता है स्वस्थ। स्ट्रॉन्ग का मीनिंग होता है ताकतवर। रूड का मीनिंग होता है रूखा। वीक का मीनिंग होता है कमज़ोर। अब हम करेंगे let's write. Question number 1, can you write 6 things that are made of wood. बच्चों, यहाँ पर आपको उन 6 चीज़ों के नाम लिखने हैं जो लकड़ी से बनती हैं। आप लिखोगे चेयर, विंडो, लैडर, लैडर कहते हैं सीढ़ी को, table, door, boat. Look at the words given below and put them under the things that they are made of. बच्चों, नीचे कुछ चीज़ें दी गई हैं जिनको आपको राइट कॉलम्स के अंदर फिल करना है। फर्स्ट है मेटल। आपको यहाँ पर उन चीज़ों के बारे में लिखना है या उन चीज़ों को लिखना है जो मेटल से बनी हुई होती है, मतलब जो किसी धातु से बनी होती हैं। आप लिखोगे कार, सिजर्स, नाइफ। वुड, लकड़ी से जो चीज़ें बनती हैं वो है पेंसिल, टेबल, चेयर। रबर से बनने वाली चीज़ें हैं बलून, इरेजर, टॉयज़। और क्लोथ मतलब कपड़े से बनने वाली चीज़ें हैं shirt, cap, trousers.
Question number 3, who do you think is the naughtiest child in your class? Describe her him in 5 lines. बच्चों, यहाँ पर आपको उस बच्चे या बच्ची के बारे में लिखना है जिसको आप सबसे ज़्यादा शरारती समझते हो। अपनी क्लास के अंदर आप लिखोगे या आप लिख सकते हो, my best friend Samira is the naughtiest child in my class. मेरी बेस्ट फ्रेंड समीरा पूरी क्लास के अंदर बहुत ज़्यादा शरारती बच्ची है। She teases her friends by calling with different names. वो अपने दोस्तों को अलग अलग नाम लेकर चिढ़ाती है। She comes very late in the class. वो क्लास के अंदर बहुत ज़्यादा देरी से आती है। She never brings her lunch box. और वो कभी भी अपना लंच बॉक्स नहीं लेकर आती है। She always disturbs the teacher in the class when she teaches us. जब हमारी मैम हमें पढ़ा रही होती हैं तब वो मैम को बहुत ज़्यादा परेशान करती है। अब हम करेंगे से अलाउड। नीचे कुछ वर्ड्स हैं जिनको आपको मेरे साथ तेज़ तेज़ पढ़ना है। फर्स्ट है हार्ड, यार्ड। बच्चों, आपको क्या इन दोनों वर्ड्स के अंदर कोई बात सेम लगी? इन दोनों वर्ड्स के अंदर जो बात सेम है वो ये है कि इन दोनों वर्ड्स की जो लास्ट की साउंड्स हैं वो एक जैसी निकल रही हैं और लास्ट की जो स्पेलिंग्स लिखी हुई हैं वो भी एक जैसी हैं। तो ये कौन से वर्ड्स हुए? ये वर्ड्स हुए राइमिंग वर्ड्स। हार्ड का मीनिंग होता है सख्त, यार्ड बोलते हैं घर के बाहर का जो हिस्सा होता है उसको। लॉन्ग, सॉन्ग, ये भी राइमिंग वर्ड्स हैं। लॉन्ग का मीनिंग होता है लंबा, सॉन्ग कहते हैं गाने को। रेड, लेड, रेड बोलते हैं लाल रंग को और लेड एक मार्बल का नाम है। वेटी, एटी, वेटी बोलते हैं उस चीज़ को जिसके अंदर कुछ वज़न होता है, मतलब वज़नदार चीज़। और 80 तो आप सब जानते ही हो, 80 हम कहते हैं 80 को। फाउंड का मीनिंग होता है पाना, ग्राउंड कहते हैं फर्श को या फिर ज़मीन को, फाउंड, ग्राउंड। अब मैं ये सारे वर्ड्स एक बार फिर से पढ़ देती हूँ। Hard, yard, long, song, red, lead, weighty, 80, found, ground.
अब हम करेंगे फन टाइम। बच्चों, यहाँ पर आपको ये बताया जा रहा है कि आप जोकर के लिए एक कैप कैसे बना सकते हो। अगर आपका मन करे कैप बनाने का तो आप इस मेथड को पढ़ के कैप बना सकते हो। Which country does your clown belong to? Now complete the table below. नीचे एक टेबल दी गई है जिसको आपको फिल करना है। नेशन, यहाँ पर कुछ कंट्रीज़ के नेम लिखे हुए हैं। नेशनैलिटी, और फिर आपको ये बताना है कि उन जगह के लोगों को हम क्या कहते हैं। इंडिया के लोगों को हम कहते हैं इंडियन, स्कॉटलैंड के लोगों को हम कहते हैं स्कॉटिश, ऑस्ट्रेलिया के लोगों को हम कहते हैं ऑस्ट्रेलियन, फ्रांस के लोगों को हम कहते हैं फ्रेंच, जापान के लोगों को हम कहते हैं जापानीज़। बच्चों, अगर आपको इस पोएम के क्वेश्चन आंसर्स चाहिए होंगे तो उनकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। आप उस लिंक को क्लिक करके इस पोएम के क्वेश्चन आंसर्स कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल लिटिल चैम्प्स को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दें ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो डालूँ तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए।